Successful implant को पूरा करने के लिए एक फीमेल और एक मेल दोनों को कौन कौन सी चीज़ें करनी चाहिए। हेलो फैमिली, आपका हमारे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, अगर आप बेबी प्लान कर रही हैं तो मेरी माता रानी से यही मन यही दुआ है, क्योंकि मैं पूरे श्रद्धा से नौ दिन का व्रत रखती हूँ माता रानी का, और आप लोगों के लिए मैं यही दिल से दुआ करती हूँ कि सभी के गोद भर जाए, सभी का, जो भी मेरे वीडियो देख रहे हैं, जो नहीं देख रहे हैं, जो बेबी प्लान कर रहे हैं, जो सालों से बेबी प्लान करके थक चुके हैं, सबका जो है गोद भर जाए। अब आते हैं मेन टॉपिक पे। फ्रेंड्स देखिए, क्या होता है कि जब आप सफल इम्प्लांट चाहते हो तो आपको कुछ बातें ख्याल करनी है और कुछ चीज़ें आपको ऐसी करनी है जिससे कि आपको सफल इम्प्लांट हो जाए। सफल इम्प्लांट जब आपका हो जाएगा तो आपको आपका जो गर्भ है वो अच्छे से रुक हो रुक जाएगा। इम्प्लांट का मतलब होता क्या है, सबसे पहले तो मैं थोड़ी सी इस पर आपको जानकारी दे दूँ। इम्प्लांट का मतलब होता है कोई चीज़ इम्प्लांट होना, कोई चीज़ जो है उसमें चिपकना, धंसना। तो आपका जो गर्भ, जो एग है, फर्टिलाइज एग है, वो आपके यूट्रस के दीवार पे आके चिपकता है, तो उसी को बोला जाता है इम्प्लांट होना। तो इन इस इस समय इन सिचुएशन में कुछ कपल्स जो है ना काफ़ी गलतियां कर जाते हैं, काफ़ी जो है एक्साइटमेंट होती है। सबसे पहली गलती आप क्या करती हैं, आप अनचाहे स्ट्रेस लेने लगती हैं। आप चाहती तो नहीं है स्ट्रेस लेना, आपको पता नहीं है कि ये मेरे स्ट्रेस लेवल है, लेकिन अनजाने अनजाने में आप स्ट्रेस लेती हैं। वो कैसे? आप सबसे पहले तो अपना दिन गिनने, डे अपना काउंट करने लगती हैं। वो कैसे काउंट करती हैं, सबसे पहले मैं ये बता, एक्साइटमेंट होती है ना कि अरे मेरा जो है इम्प्लांट हुआ कि नहीं, ओवोल्यूशन का समय हुआ कि नहीं। तो इसमें आपको क्या करना है, ना तो डे को काउंट करना है, ना तो समय को काउंट करना है, कुछ नहीं करना है। आपको केवल हेल्दी डाइट लेना है, आपको खान पान पे विशेष ध्यान देना है। इस समय डे काउंट कैसे करती हैं, अभी तो ओवोल्यूशन हुआ है, अब एक मेरा फर्टिलाइज हो गया होगा कि नहीं, आज आज तो इतना तारीख है, अरे मेरा पीरियड आ जाएगा, मेरा पीरियड नहीं आएगा, क्या मेरा इम्प्लांट हुआ है, मेरा इम्प्लांट नहीं हुआ है। तो ये सारी चीज़ें आपको नहीं करनी है, आपको अपने आप को व्यस्त रखना है। और अपने आप को व्यस्त कैसे रखेंगी, हल्का फुल्का एक्सरसाइज करिए। इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बना के रखा है, उसे भी आप जाके देखिए कि सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन के लिए आप क्या क्या कर सकती हैं। तो आपको हल्का फुल्का एक्सरसाइज करना है। इसके बाद आपको अपने डाइट पे फोकस करना है। अगर देखिए फ्रेंड्स, अगर आप अच्छा डाइट लेंगी तो आपके इम्प्लांट, जो चीज़ इम्प्लांट हो रही है उसमें आपके जो बॉडी है उसकी न्यूट्रिशन काफ़ी उसमें खपत होती है। तो जब आप हेल्दी डाइट लेंगी, आपके बॉडी के अंदर प्रोटीन, न्यूट्रिशन, विटामिन्स बनेंगे, तो जो इम्प्लांट बेबी हो रहा है उसको भी काफ़ी सपोर्ट मिलेगा।
इसके लिए आप क्या करें, इसके लिए सबसे पहले तो आप केला, बनाना, इसके बाद अनार, चुकंदर, गाजर, ये सारे चीज़ अपने डाइट में शामिल करेंगी तो इससे क्या होता है, आपके एंडोमेट्रियम की जो दीवार है वो थिक बनती है, यानी कि जो यूट्रस की दीवार है जिसमें आपका शिशु चिपक रहा है वो मजबूत बनती है, वो थिक बनती है, वहाँ का जो गद्दा है वो थिक बनता है और जो आपके बॉडी में ब्लड का फ्लो है वो काफ़ी तेज़ होता है, जिससे कि आपके अंदर जो भ्रूण चिपक रहा है उसको चिपकने में सपोर्ट मिलता है, उसे अच्छे खासे अमाउंट में ब्लड मिलता है और उसे उसे अच्छे खासे अमाउंट में सारी चीज़ें, न्यूट्रिशन, प्रोटीन, विटामिन, जो भी चीज़ आप उसे चाहिए वो मिलता रहता है। इसके बाद आपको पानी भरपूर मात्रा में पीना है, पानी पीने में आपको कंजूसी नहीं करनी है। इस समय आपको जो प्रेगनेंसी के सिम्टम्स है वो भी नज़र आते हैं, जैसे कि प्यास लगता है तो आपको पानी भरपूर, जैसे ही आपको महसूस हो कि नहीं मुझे प्यास लगी है तो पानी आपको भरपूर मात्रा में पीना है। इसके बाद एक और सिम्टम्स आता है, आपका जो किडनी है बार बार आपको आपका प्योरीफाई करता है, बार बार फिर आपके बॉडी में फिल्ट्रेशन की प्रक्रिया चल रही होती है, बार बार आपको यूरिन जाने की जो है फ्रिक्वेंसी बढ़ जाती है। तो अगर पानी भरपूर मात्रा में पिएंगी तो आपके अंदर पानी की कमी नहीं होगी, आपकी बॉडी डिहाइड्रेट नहीं होगी। तो आपको ये काम बिल्कुल भूलना नहीं है, ये काम करना ही करना है। इसके बाद अपने डाइट में सीड्स को जो है शामिल करें, अपने डाइट में सीड्स को शामिल करेंगी तो कई प्रकार के मार्केट में सीड्स हैं, सनफ्लावर सीड्स, पंपकिन सीड्स, काफ़ी सीड्स के बारे में मैंने बताया है, उस सीड्स को लीजिए। ये भी जैसे सारे सीड्स को हल्का सा इसको लेना कैसे है, रोस्ट करके तवे पे भून के या फिर कढ़ाई में भून के और अपना एक चम्मच दिन में अपना ले लिया। ये आपके जो भी प्रोटीन विटामिन की कमी है आपके बॉडी में, ये आपके बॉडी में काफ़ी आपको हेल्प करेगा गर्भ को चिपकने में। इसके अलावा हल्का फुल्का आप जो है एक्सरसाइज भी करिए, वॉकिंग करिए। ये नहीं है कि अरे मेरे बॉडी में इम्प्लांट की प्रक्रिया चल रही है, मैं सारा काम धाम छोड़ के और केवल बिस्तर पे पड़ी रहूँ, नहीं, ये काम बिल्कुल नहीं आपको करना है। हल्का फुल्का एक्सरसाइज, हल्का फुल्का वॉकिंग, हल्का फुल्का घर का काम, सब चीज़ करना है, लेकिन अपने आप को बचाते हुए। ये नहीं कि अपने आप को उसमें झोंक देना है, नहीं। हल्का फुल्का अगर सीढ़ियों पे चढ़ना है तो चढ़िए, लेकिन आपको जल्दी जल्दी तेज़ कदमों में नहीं चलना है, रस्सी नहीं कूदनी है, हैवी काम नहीं करने हैं, हैवी एक्सरसाइज नहीं करनी है जिसमें कि आपके जो बॉडी है उसमें स्ट्रेच हो, वो सारा एक्सरसाइज नहीं करना है। आपके पेट पे जो एक्सरसाइज दबाव डालता है, बल डालता है, वो भी एक्सरसाइज आपको नहीं करने हैं। बट आपको विपरीत करनी आसन है, ये करेंगी तो ये आपको फर्टिलिटी को बूस्ट करता है, इम्प्लांट को बूस्ट करता है, ये काफ़ी जो है आपके लिए बेनिफिट है। इसको कर सकती हैं, बटरफ्लाई एक्सरसाइज कर सकती हैं, हल्का फुल्का अनुलोम विलोम कर सकती हैं, ज़्यादा नहीं, बस थोड़ा बहुत। इसके बाद हल्का फुल्का घर का जो काम कर रही हैं करिए और अपने खाने पीने पे ज़्यादा ख्याल करिए। और जो मेल हैं उनको मैं उनके लिए मैं कुछ बातें बता दूं कि उनके अंदर भी एक ये होती है कि जिज्ञासाएँ होती हैं कि अरे मेरी मेरा जो है फीमेल है उनका गर्भ रुका कि नहीं रुका। तो उनका इस समय आपको ख्याल करना है, किसी भी हाल में उनको खुश रखना है, उनको स्ट्रेस नहीं देना है। इसके बाद एक बात और मैं मेल से बताऊं कि आपको इस समय रिलेशन नहीं रखना चाहिए। रिलेशन रखने से आपका जो गर्भ है वो ख़राब होने का चांस रहता है, तो आपको रिलेशन नहीं रखना है। आपको अगर रिलेशन रखना है तो आपको तीन महीने वेट करना होगा, तीन महीने के बाद आपको रिलेशन रखना चाहिए। नहीं तो अगर आप जो है डॉक्टर के पास जा रहे हैं, डॉक्टर ने पूरा ओके कर दिया कि नहीं आपकी प्रेगनेंसी जो है ओके है, तो आप एक डेढ़ महीने के बाद रख सकते हैं, वो भी काफ़ी नॉर्मली, बहुत ज़्यादा नहीं, काफ़ी नॉर्मली। नहीं तो हम लोग मना करते हैं एक से तीन महीने रिलेशन रखने के लिए। काफ़ी जो है ये समय क्रिटिकल रहता है, क्योंकि जो भ्रूण है वो काफ़ी जयगार्ड जो है छोटा रहता है और रिलेशन रखने में जो पुरुष का सेल्स है उसमें कुछ ऐसे तत्व होते हैं जो कि यूट्रस में कॉन्ट्रैक्शन पैदा कर देते हैं। तो आपको इस समय रिलेशन रखना थोड़ा सा अवॉइड करना चाहिए। इसके अलावा आपको थोड़ा सा भीड़ भाड़ वाली जगहों पे भी ज़्यादा नहीं जाना चाहिए। इससे भी आपको अगर भीड़ भाड़ वाली जगह पे जा जगहों पे जाएंगी तो आपको काफ़ी जो है दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा। इस समय इस समय क्या होता है, आपके अंदर एस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन जो हार्मोन है वो बनना शुरू होते हैं और ये जो हार्मोन है वो काफ़ी आपको अगर भीड़ भाड़ वाली जगहों पे जाएंगे तो काफ़ी समस्या पैदा कर सकते हैं। तो आपको कुछ बातों का ख्याल करना है, स्ट्रेस नहीं लेना है, भीड़ भाड़ वाली जगहों पे नहीं जाना है, अपने दिन को काउंट नहीं करते रहना है, अपने प्रेगनेंसी के सिम्टम्स पे ज़्यादा फोकस नहीं करने हैं। अगर इन सारे बातों को, इन सारी चीज़ों को आपने कर लिया तो आपको सफलतापूर्वक इम्प्लांट की प्रक्रिया पूरी हो जाएगी और आपका प्रेगनेंसी भी जो है सौ हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो जाएगी।
एक बात और फ्रेंड्स, आपको चाय कॉफ़ी नहीं पीना चाहिए। चाय कॉफ़ी का अगर आपको लत है तो दिन भर में एक कप पी लीजिए, इससे ज़्यादा नहीं पीना चाहिए क्योंकि इसमें कैफीन की मात्रा ज़्यादा होती है। कितने लोगों को बैगन खाने से जो है गैस बनता है, तो जो चीज़ गैस बनाए आपको वो चीज़ को भी आपको अवॉइड करना चाहिए। इसके साथ ही जिस किसी भी फूड में आपको ऐसा महसूस हो कि मुझे इससे कुछ दिक्कत हो रही है, कुछ गैस बन रहा है, कुछ लूज मोशन हो रहे हैं, उन फूड को आपको बिल्कुल भी नहीं लेने चाहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching, bye bye, take care, धन्यवाद।